Hello friends, welcome to my channel attractive loops. तो फ्रेंड्स, आज की हमारी video crochet baby shoes tutorial होने जा रही है, जिसमें ये बहुत ही ब्यूटीफुल से baby shoes मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जो कि मैंने बेबी सेट के साथ के लिए बनाए हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी कैप भी बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो ये वो ड्रेस है जो मैंने रेडी की है, पूरा सेट मैंने बनाया है और आज इसके ये शूज़ मैं आपके साथ शेयर करूँगी। डेढ़ साल के बच्चे के लिए मैंने ये सेट रेडी किया है और उसी हिसाब से मैंने ये शूज़ बनाए हैं। बाकी बच्चे की हेल्थ पर डिपेंड करता है, कुछ बच्चे कमज़ोर होते हैं और कुछ बच्चे हेल्दी भी होते हैं। तो इसका साइज़ भी अभी मैं आपको दिखाऊंगी, ताकि ये बनाने से पहले एक बार आप अपने बेबी का पैर चेक कर लें कि ये उसको फिट आएगा या नहीं। बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए आप इनको बना सकती हैं। बॉयज़ को बनाने के लिए सिर्फ इसमें कलर आप चेंज कर लें और ये जो वाइट वाली डिज़ाइनिंग मैंने इसके ऊपर लगाई है इसको भी आप हटा दें, तो बिल्कुल बॉयज़ के लिए ये हो जाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा इजी पैटर्न में मैंने इसको बनाया है। आप भी अगर इस तरीके शूज़ बनाना चाहते हैं तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। जो जो स्टिचेस मैंने इसमें बताए हैं सेम ऐसे ही आपको फॉलो करने हैं, तो ऐसे ही शूज़ आपके भी बन जाएंगे। और फ्रेंड्स, एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि वीडियो पर लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें, ताकि हमें पता चले कि हमारा काम आपको कैसा लगता है। पिछली वीडियो पर भी व्यूज़ भी अच्छे हैं, लाइक्स भी हैं, लेकिन कमेंट किसी ने भी नहीं किया है। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करें। अगर हमारा काम आपको पसंद आता है, वीडियो भी अच्छी बनती है तो भी हमें बताएं, और अगर हमारी वीडियो में आपको कुछ कमी लगती है तो भी हमें बताएं, ताकि उस कमी को भी हम दूर करके आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट वीडियो बना सकें। ठीक है, तो कमेंट ज़रूर किया करें। ये देखिए, साढ़े बारह सेंटीमीटर का इसका सोल का साइज़ है, जो सोल इस शूज़ को बनाने के लिए रेडी किया है। तो एक बार आप अपने बेबी का पैर चेक करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये उसके पैर में फ़िट आएगा या नहीं। ठीक है, तो जो सेट मैंने रेडी किया है वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए है ये। सिर्फ गर्ल्स के लिए आपको ये जैकेट बनानी है, जो शॉर्ट जैकेट ऊपर है, और बॉयज़ के लिए आपको ये जैकेट हटा देनी है और जो शूज़ बने हुए हैं इसके ऊपर से आपको वाइट वाली डिज़ाइनिंग हटा देनी है। तो ये सेट जो है वो बॉयज़ के लिए भी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। I hope आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी ज़रूर करें। तो चार प्लाई की ऊन ली है मैंने ये यहाँ पर, और उसके साथ में चौदह नंबर का क्रोशिया हुक मैंने लिया हुआ है। सबसे पहले हम एक स्लिप नॉट लगाएंगे ऊन पर, उसके बाद में चेन बनानी स्टार्ट करेंगे। तो सत्रह चेन हमें बनानी है इस सोल की लंबाई के लिए। अगर आप एक बिगिनर हैं तो इससे भी ज़्यादा इजी पैटर्न आपको मेरे चैनल पर शूज़ के मिल जाएंगे। दो पैटर्न मैं अपने चैनल पर बिगिनर्स के लिए बना चुकी हूँ और दो शूज़ और मैंने बनाए थे। तो अब तक चार baby shoes मैं अपने चैनल पर बना चुकी हूँ और उसके अलावा baby socks भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। तो ये देखिए, सत्रह चेन मेरी कंप्लीट हो गई हैं। अब यार्न ओवर करेंगे और क्रोशिया के बाद में तीन चेन स्किप करनी है हमें, जो कि हमारे एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाएगा। और चौथी वाली चेन में उनको आगे लाकर पहले दो loops में से निकालेंगे, फिर दो loops में से निकालेंगे, तो ये एक डबल क्रोशिया स्टिच बनता है। अब इसी चेन में एक डबल क्रोशिया और हम बनाएंगे। तो यहाँ पर एक ही चेन में दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं हमने। अब नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, इसके आगे नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरीके से एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए बारह डबल क्रोशिया हमें कंप्लीट करने हैं अपने। ठीक है, तो ये कंप्लीट करके दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, दो डबल क्रोशिया एक ही चेन में बनाने के बाद में एक एक चेन में बारह डबल क्रोशिया मैंने यहाँ पर बना लिए हैं। ये आखिरी चेन मेरी बची है, इसमें हमें यहाँ पर सात डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं एक ही चेन में से। बिल्कुल लास्ट वाली चेन है ये, और ये हमारे पैर के आगे का हिस्सा रहेगा और जहाँ से हमने ये रो स्टार्ट किया है वो हमारा एड़ी की तरफ का हिस्सा रहेगा। ठीक है, तो सात डबल क्रोशिया स्टिच पैर में आगे की तरफ सोल में बनाने हैं हमें, और पीछे की तरफ हम पाँच रखेंगे। ये देखिए सात डबल क्रोशिया स्टिच मेरे कंप्लीट हो गए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब यार्न ओवर करेंगे और बारह डबल क्रोशिया जो हमने एक एक चेन में बनाए हैं वही चेन फिर से हमें यूज़ करनी है। तो यार्न ओवर करेंगे और ये जो कटिंग है उनकी इसको साथ में ही रखेंगे तो ये हाइट हो जाएगी, अलग से नहीं हाइट करनी पड़ेगी। अब जो बिल्कुल पहला वाला डबल क्रोशिया है हमारा, इसकी जो चेन है, जिस चेन में ये डबल क्रोशिया स्टिच बनाया है हमने दूसरी साइड का, उसी चेन में हमें यहाँ पर एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाना है। ठीक है, अब नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया में नेक्स्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे तो इस साइड पर भी बारह डबल क्रोशिया कंप्लीट करने हैं हमें, जैसे हमने दूसरी तरफ बनाए हैं। तो फ्रंट पर, फ्रंट की जो चेन है उसमें सात डबल क्रोशिया और दोनों तरफ बारह बारह डबल क्रोशिया हमारे यहाँ पर कंप्लीट होने चाहिए। इस तरीके से ये दिखाई देगा। अभी जो टेल है इसको हम कट कर देंगे, ये हाइड हो चुकी है। अब यार्न ओवर करेंगे और जिस चेन में हमने स्टार्टिंग में दो डबल क्रोशिया बनाए थे उसी चेन में हमें यहाँ पर इस साइड पे भी दो डबल क्रोशिया बना लेने हैं। तो दोनों साइड में हमें बिल्कुल एक जैसा वर्क करना है। अब ये तीन चेन आ जाती हैं हमारी, जो हमने रो को स्टार्ट करने से पहले स्किप की थी। इसकी थर्ड चेन में, टॉप चेन में एक स्लिप स्टिच करेंगे हम। ये तीन तीन चेन मैंने आपको बताया था एक डबल क्रोशिया की गिनती में काउंट होंगी। उसके बाद में दोनों तरफ एक एक चेन में दो दो डबल क्रोशिया हमने बनाए हुए हैं। तो एड़ी की तरफ हमारे यहाँ पर एक ही चेन में पांच डबल क्रोशिया आ गए हैं। अब अब सेकंड रो स्टार्ट करेंगे तो इसके लिए दो चेन बनाएंगे हम। दो चेन की हाइट एक हाफ डबल क्रोशिया स्टिच का काम करेगी, तो ये एक हाफ डबल क्रोशिया स्टिच की गिनती में आ जाएंगी दो चेन। अब सेम चेन में जिसमें हमने स्लिप स्टिच किया है, थ्री चेन की टॉप चेन थी वो, उसमें हमें एक हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। इसके लिए तीनों loops में से हम क्रोशिया एक साथ निकाल देंगे। ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको। यार्न ओवर करेंगे, चेन में क्रोशिया डालेंगे, ऊन को आगे लाएंगे, तीन loops हैं क्रोशिया में, तीनों में से एक साथ हम क्रोशिया को निकाल देंगे ऊन लेकर, तो ये एक हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनता है। ठीक है, यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट वाली चेन में क्रोशिया डालेंगे, ऊन को आगे लेकर आएंगे। तीन loops crochet में है, तीनों में से एक साथ क्रोशिया निकाल देंगे ऊन लेकर। सेम चेन में एक हाफ डबल क्रोशिया स्टिच और हम बनाएंगे। तो ये हमारे चार हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बन गए हैं दो चेन के ऊपर। नेक्स्ट चेन है, इसके ऊपर भी हम दो हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने तीन चेन के ऊपर छः हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बना दिए हैं और ये तीनों चेन हमारी एड़ी की तरफ के जो पांच डबल क्रोशिया स्टिच थे उसकी थी। अब इसके आगे हमारे बारह डबल क्रोशिया आ गए हैं, जिसमें हमने एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाया था। इसके ऊपर ये देखिए ये वाली चेन है, इसके ऊपर हम एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट वाली के ऊपर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर हमें छः डबल क्रोशिया के ऊपर पहले छः हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं और उसके आगे के जो छः डबल क्रोशिया स्टिच हैं उसके ऊपर हम डबल क्रोशिया स्टिच ही बनाएंगे। तो इससे हमारे सोल को एक परफेक्ट शेप मिलेगी। ठीक है, तो फर्स्ट रो में हमने जो बारह डबल क्रोशिया स्टिच बनाए थे उसके ऊपर छः हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाने हैं और छः हमें डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं। उसके बाद हमारी एक चेन में जिसमें हमने सात डबल क्रोशिया बनाए थे वो सात डबल क्रोशिया आ जाएंगे। उसके ऊपर किस तरीके से काम करना है फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से ये स्टिचेस दिखाई देते हैं। इनकी हाइट कम होती है। डबल क्रोशिया स्टिच जो हमने फर्स्ट रो में बनाया था उसकी हाइट ज़्यादा होती है। छः हाफ डबल क्रोशिया मैंने बना दिए हैं। उसके बाद में छः डबल क्रोशिया स्टिच मेरे यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। ये देखिए छः डबल क्रोशिया स्टिच हैं और छः हाफ डबल क्रोशिया हमने स्टार्टिंग में बनाए थे। अब यार्न ओवर करेंगे और जो हमने एक चेन में सात डबल क्रोशिया स्टिच बनाए थे उसका पहला डबल क्रोशिया हमारे यहाँ पर आ जाएगा। ये वाली चेन है, ये हमारा पहला डबल क्रोशिया है। इसमें हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बन गया, एक और बनाएंगे सेम चेन में। अब नेक्स्ट वाली चेन के ऊपर हमें दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं। तो जैसे हमने एडी पर काम किया था वहाँ पर हमने हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाए थे एक एक चेन में दो दो। यहाँ पर हमें सात चेन के ऊपर एक एक चेन में दो दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं। तो चौदह डबल क्रोशिया स्टिच मेरे यहाँ पर पैर के आगे की तरफ रहेंगे, फिंगर्स की तरफ। उसके बाद में बारह डबल क्रोशिया स्टिच में से छः हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और छः हाफ डबल क्रोशिया, जैसे मैंने इस साइड पर काम किया है सेम ऐसे ही हम दूसरी साइड पर भी वर्क करेंगे। तो ये दिखाती हूँ मैं आपको। यहाँ पर मैंने चौदह डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं। यहाँ से मैंने पहली चेन है मेरी जिसमें मैंने दो बनाए थे एक साथ, तो सात चेन के ऊपर मैंने चौदह डबल क्रोशिया बनाए हैं। उसके बाद में छः चेन के ऊपर डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं। उसके आगे की छः चेन के ऊपर मैंने हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं। तो सेम दूसरी साइड की तरह इधर भी मैंने काम कर लिया है। अब हमारे पास सिर्फ दो ही चेन यहाँ पर बची हैं जो कि हमारी एड़ी की तरफ की हैं। तो इन दोनों के ऊपर हमें दो दो हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं।
ठीक है, एडी पर हमारे पांच डबल क्रोशिया स्टिच थे फर्स्ट रो में, तो पाँच में से तीन के ऊपर हमने स्टार्टिंग में वर्क किया था, दो दो हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाए थे तीनों चेन के ऊपर, और ये दो चेन हमारे पास यहाँ पर बचेंगी। यहाँ पर भी हमें एक एक चेन के ऊपर दो दो हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं। तो एडी की तरफ हमारे पाँच डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर दस हाफ डबल क्रोशिया स्टिच होने चाहिए सेकंड रो में। ठीक है, तो दो रो हमारे इस तरीके से कंप्लीट होंगे। ये देखिए, ये देखिए रो, रो के स्टार्टिंग में दो चेन बनाई थी मैंने और ये एक हाफ डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाती हैं। और इसी चेन में हमने एक और हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाया था, उसके बाद में नेक्स्ट में भी दो बनाए थे और नेक्स्ट में भी दो बनाए थे, तो छः हाफ डबल क्रोशिया स्टिच मेरे ये बने हुए हैं। अब सेकंड वाली चेन में ही हमें स्लिप स्टिच कर देना है यहाँ पर, और ये सेकंड रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। एडी की तरफ दस हाफ डबल क्रोशिया हमने बना दिए हैं। अब थर्ड रो स्टार्ट करेंगे। इसके लिए हमें तीन चेन बनानी है क्योंकि इस रो में हमें डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं। अब हम हाफ डबल क्रोशिया नहीं बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और जिस चेन के ऊपर, दो चेन के ऊपर हमारी ये तीन चेन आ गई हैं। अब सेम चेन में जिसमें हमने स्लिप स्टिच किया है इसमें हम एक एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। तो ये एक ही चेन में दो डबल क्रोशिया हमारे काउंट होंगे तीन चेन को मिलाकर। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में हाफ डबल क्रोशिया की चेन है, इसमें हमें डबल क्रोशिया स्टिच बनाना है। एक डबल क्रोशिया स्टिच हम इस चेन में बनाएंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट चेन है, इसके ऊपर हम दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये हो गए। अब इसके बाद में नेक्स्ट वाली चेन में एक बनाएंगे। तो हमने यहाँ पर चार चेन के ऊपर वर्क कर दिया है, पहली के ऊपर दो, दूसरी के ऊपर एक, फिर तीसरी के ऊपर दो, चौथी के ऊपर एक, और अभी पांचवी चेन है हमारी, इसके ऊपर हम दो बनाएंगे। अभी छठी चेन है, इसके ऊपर हम एक बनाएंगे। तो सेकंड रो में जो हमने स्टार्टिंग में छः हाफ डबल क्रोशिया बनाए थे वो छः हाफ डबल क्रोशिया की ये चेन है हमारे पास, इसमें हमने दो एक दो एक दो एक करके डबल क्रोशिया स्टिच बना दिए हैं। ठीक है, अब इसके आगे हमारे बारह डबल क्रोशिया स्टिच आ जाते हैं, जिसमें से हमने छः हाफ डबल क्रोशिया बनाए थे और छः डबल क्रोशिया बनाए थे। तो यहाँ पर हमें सारे बारह स्टिचेस के ऊपर अपने बारह डबल क्रोशिया स्टिच बना लेने हैं। इस रो में हम हाफ डबल क्रोशिया नहीं बनाएंगे। ठीक है, तो ये कंप्लीट करके दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए बारह डबल क्रोशिया स्टिचेस मैंने बना लिए हैं। अभी हमारे पैर के आगे का हिस्सा आ गया है, जिसमें एक ही चेन के ऊपर दो डबल क्रोशिया स्टिच बने हुए हैं। तो इसमें जो पहला वाला डबल क्रोशिया है, इसकी चेन में हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, एक।
ये हो गया, एक और बनाएंगे सेम चेन में। तो यहाँ हमने एक चेन के ऊपर दो डबल क्रोशिया बना दिए हैं। अब जैसे हमने एड़ी पर काम किया था सेम ऐसे ही हमें यहाँ फ्रंट की तरफ भी काम करना है। नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम। अब नेक्स्ट चेन है, इसके ऊपर हम दो बनाएंगे, ये दो हो गए। अब नेक्स्ट वाली चेन में एक बनाएंगे। तो इसी तरीके से एक चेन में दो, एक चेन में एक, एक चेन में दो, एक चेन में एक करते हुए ये जो एड़ी की तरफ हमने काम किया था सेम इसी तरीके से फ्रंट की तरफ भी हमें काम कर लेना है। तो यहाँ पर चौदह डबल क्रोशिया स्टिच हैं, इस सब के ऊपर हमें ऐसे ही वर्क करना है। ये देखिए दो एक दो एक करते हुए अपने सारे डबल क्रोशिया स्टिच मैंने बना लिए हैं। और ये जो फोर्टीन्थ वाला डबल क्रोशिया स्टिच है इसके ऊपर हमारा एक ही डबल क्रोशिया स्टिच आता है जब हम दो एक का पैटर्न फॉलो करते हैं, ठीक है। अब यार्न ओवर करेंगे और इसके आगे हमारे बारह स्टिचेस बने हुए हैं, इसके ऊपर हम बारह डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, ठीक है। तो कोई भी चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आती है, कहीं पर भी आपको कन्फ्यूज़न लगती है तो आप कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई कर देती हूँ मैं। ये देखिए बारह डबल क्रोशिया स्टिच बना लिए हैं मैंने। अब हमारे एड़ी का हिस्सा आ गया है जिसमें यहाँ पर हमारी चार चेन बाकी रह जाएंगी, क्योंकि छः चेन के ऊपर हमने स्टार्टिंग में काम कर लिया था। तो ये चार चेन है हमारे पास, इसमें से पहली वाली के ऊपर हम दो बनाएंगे, एक और एक दो। अब इसके बाद में नेक्स्ट वाले के ऊपर एक बनाएंगे, उसके आगे एक के ऊपर दो बनाएंगे, फिर आखिरी वाली चेन रह जाएगी उसके ऊपर हम एक ही बनाएंगे। तो दो एक दो एक का पैटर्न हमने एड़ी की तरफ वाले दस हाफ डबल क्रोशिया स्टिचेस के ऊपर फॉलो किया है और दो एक का पैटर्न ही हमने जो हमारे फिंगर्स की तरफ चौदह डबल क्रोशिया थे उसके ऊपर हमने फॉलो किया है। और उसके अलावा दोनों साइड में हमारे पास बारह बारह डबल क्रोशिया स्टिच रहने चाहिए। कुल मिलाकर सिक्सटी स्टिचेस हमारे इस रो में कंप्लीट होने चाहिए, ठीक है। सिक्सटी चेन्स हमारे पास इस रो के एंड में रहेंगी और ये सोल हमारे यहाँ पर बनकर कंप्लीट हो गया है। अब इसको थ्री चेन की जो टॉप चेन है इसके ऊपर स्लिप स्टिच के साथ जॉइन करेंगे हम और ये तीन रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। अब इसकी शेप मैं आपको दिखाती हूँ कितना परफेक्ट हमारा ये सोल बनता है और है ना बहुत ही ज़्यादा इजी बनाने में। तो फ्रेंड्स I hope आपने वीडियो को अभी तक लाइक कर दिया होगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। ये देखिए इस तरीके से हमारा सोल बनकर रेडी हो गया है। अब इसमें ऊपर की तरफ वर्क करना स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है। तीन रो में हमारा ये सोल बनकर कंप्लीट होता है और अपने थर्ड रो में हमारे पास सिक्सटी स्टिचेस होने चाहिए। अगर आपके पास एक आध कम या ज़्यादा होता है तो आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। कम होता है तो आप कहीं पर एक स्टिच इंक्रीज़ कर लीजिए और अगर ज़्यादा रहता है तो कहीं पर आप दो स्टिच एक जगह मिलाकर उनको कम कर सकते हैं। तो सिक्सटी स्टिचेस हमारे पास यहाँ रहने चाहिए। अब हम फोर्थ रो स्टार्ट करेंगे। इसके लिए तीन चेन बनाएंगे जो कि हमारी एक डबल क्रोशिया स्टिच की गिनती में आ जाएंगी और चेन के ऊपर चेन हमारी हर एक रो में चल जाती है। अब नेक्स्ट चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
नेक्स्ट चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो सिक्सटी चेन्स है हमारे पास, सिक्सटी चेन्स के ऊपर हमें सिक्सटी डबल क्रोशिया स्टिचेस अपने फोर्थ रो में कंप्लीट कर लेने हैं। तो ये कंप्लीट करके दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये बना है और हमारे शूज़ के ऊपर का फर्स्ट रो हम यहाँ पर इसको काउंट करेंगे, क्योंकि तीन रो में हमारा सोल कंप्लीट हो गया था। अभी शूज़ बनाना हमने स्टार्ट किया है तो इसका हमारा फर्स्ट रो यहाँ पर कंप्लीट होता है। तीन चेन के ऊपर स्लिप स्टिच के ऊपर हम इसको जॉइंट कर देंगे। यहाँ पर हमें अपना कलर लेना है, सेकंड कलर लेंगे हम अपना, जो कि वाइट कलर में यहाँ पर ले रही हूँ। इसमें हम पहले एक लूप बना लेंगे इस तरीके से नॉट लगाकर, स्लिप नॉट लगाकर। इसके साथ हम अब इस रो को स्लिप स्टिच के साथ एंड करेंगे। तो जब भी आप कहीं पर कलर चेंज करें तो आप इसी तरीके से स्लिप स्टिच पर आकर कलर चेंज करें। अब एक चेन बनाएंगे हम और जिस चेन में हमने स्लिप स्टिच किया है सेम चेन में हमें एक सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाना है। तो चेन में क्रोशिया डालेंगे, उनको आगे लेकर आएंगे। दो loops हमारे क्रोशिया में रहेंगे, दोनों loops में से ऊन लेकर क्रोशिया निकाल देंगे हम। तो ये एक सिंगल क्रोशिया स्टिच कहलाता है। ये जो ऊन की टेल है इसको हम साथ में ही रखेंगे तो ये साथ में ही हाइड हो जाएगी। नेक्स्ट वाली चेन में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस रो में हमें हर एक चेन के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशिया स्टिच बना लेना है। सिक्सटी सिंगल क्रोशिया स्टिचेस हमें अपने कंप्लीट करने हैं। तो ये रो कंप्लीट करके दिखाती हूँ मैं आपको। तो ये देखिए सिक्सटी सिंगल क्रोशिया स्टिचेस मैंने कंप्लीट कर लिए हैं। ठीक है, अब इसमें स्लिप स्टिच करेंगे हम। जो बिल्कुल पहला वाला सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाया था उसकी चेन में हमें स्लिप स्टिच करना है। ब्लू वाली उनको टाइट कर लेती हूँ मैं। तो इसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे और ये सेकंड रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब इस ऊन को कट कर दूंगी मैं और एक चेन बनाकर इसको मैं छोड़ दूंगी अभी फ़िलहाल, बाद में इसको दोबारा से ज्वाइन करेंगे हम। अभी देखिए इसमें हमें यहाँ पर अपनी थर्ड कलर की ऊन जॉइंट करनी है। तो इसके लिए पहले हम इसका सेंटर लेंगे और उसमें हम अपनी ऊन को जॉइंट करेंगे। ये जो रो हमारा कंप्लीट हुआ है ये हमारा सेंटर में नहीं है, क्योंकि चेन के ऊपर हमारी चेन चल रही है अब तक, तो वो क्रॉस जाती हैं, सीधी नहीं जाती हैं। आप जब इसको बनाएंगे तो आप देखेंगे, क्योंकि हमने स्टिचेस इंक्रीज़ किए थे हर एक चेन के बाद में, सेम चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाया था, तो हमारी जो चेन है वो क्रॉस जाती है। तो अब जो हम अपनी ऊन को ज्वाइंट करेंगे वो हम बिल्कुल सेंटर में हमें ज्वाइंट करनी है। तो यहाँ पर ये देखिए तीन चेन हमने बनाई थी स्टार्टिंग में, बिल्कुल फर्स्ट वाले रो में। उसके ऊपर फिर हमने दो चेन बनाई थी सेकंड रो में और एक हाफ डबल क्रोशिया बनाया था। तो हाफ डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया है, उसके ऊपर एक डबल क्रोशिया है और इसके ऊपर यहाँ पर ये सिंगल क्रोशिया स्टिच है। तो एक के ऊपर एक जो स्टिच है उसमें हमें काम करना है। तो ये तीन चेन सिंगल क्रोशिया स्टिच वाली छोड़कर चौथी वाली चेन में मैंने अपनी ऊन को यहाँ पर ज्वाइन किया है। तो आपको भी सेम ऐसे ही करना है, आप सेंटर ना भी ढूंढे तो जैसा मैं आपको बता रही हूँ वैसे ही करें। तीन सिंगल क्रोशिया स्टिच छोड़कर चौथे वाले सिंगल क्रोशिया के ऊपर मैंने यहाँ पर ऊन ज्वाइन की है। अब तीन चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे।
यार्न ओवर करेंगे, फिर से नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। जो टेल है हमारी थर्ड वाली उनकी, इसको हम साथ में ही रखेंगे तो ये हाइड हो जाएगी, इसको हम फिर कट कर देंगे। तो बारह सॉरी पंद्रह डबल क्रोशिया स्टिच हमें कंप्लीट करने हैं, एक एक चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाते हुए पंद्रह डबल क्रोशिया हम बनाएंगे और उसके बाद में इसके आगे का हिस्सा बनाएंगे। इस ऊन को मैं यहाँ से कट कर दूँगी, ये हाइड हो चुकी है। तो पंद्रह डबल क्रोशिया कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए साठ सिंगल क्रोशिया स्टिच थे हमारे पास, इसमें से हमने पंद्रह के ऊपर यहाँ पर डबल क्रोशिया स्टिच बना दिए हैं। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में क्रोशिया डालेंगे, ऊन को आगे लेकर आएंगे और ऊन लेकर दो ही loops में से क्रोशिया निकालेंगे हम। एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया स्टिच ये कहलाता है। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट चेन में एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। अभी दो स्टिच हमारे क्रोशिया में है, दोनों को हम एक साथ मिला देंगे। तो ये दो स्टिच हमने एक साथ मिला दिए हैं। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे हम कंप्लीट। ये हो गया। अब नेक्स्ट चेन में फिर से हमें दो डबल क्रोशिया स्टिच एक एक चेन एक साथ मिलाने हैं, तो हम एक चेन में एक बनाएंगे और दूसरी वाली चेन में एक बनाएंगे। ये दो इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया हैं, दोनों को एक साथ मिला देंगे। अब नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे कंप्लीट। तो इसी तरीके से दो एक दो एक का पैटर्न रखते हुए तीस चेन के ऊपर हमें यहाँ पर वर्क करना है। ये देखिए तीस चेन के ऊपर हमने यहाँ पर दो एक दो एक का पैटर्न करते हुए अपने स्टिचेस को घटाया है। दो दो स्टिच हम जहाँ पर एक जगह मिलाते हैं तो उसमें एक चेन हमारी कम हो जाती है, तो दस चेन हमारी यहाँ पर कम हो चुकी हैं। अब अब इसके आगे हमारे पास पंद्रह चेन है, तो इसके ऊपर हम अपने डबल क्रोशिया स्टिच बनाने स्टार्ट करेंगे। एक चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम। तो आखिर तक दिखाती हूँ मैं आपको। तो ये ग्यारह डबल क्रोशिया मैंने अभी यहाँ पर बना लिए हैं। अब यार्न ओवर करेंगे और ये बिल्कुल देखिए जहाँ पर हमने स्लिप स्टिच किया था सिंगल क्रोशिया का, उसकी बिल्कुल आखिरी वाला स्टिच है ये, इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब जो हमने तीन सिंगल क्रोशिया स्टिच ऊन को जॉइंट करने से पहले छोड़े थे, उसमें से ये तीन सिंगल क्रोशिया स्टिच है हमारे पास, जिसमें से हमने स्लिप स्टिच किया था। तो एक सिंगल क्रोशिया की चेन में हमने काम कर दिया है। अब ये नेक्स्ट वाली चेन हमारी होती है, बीच में आपको ऐसा लगेगा कि दो हैं, लेकिन ये दो नहीं होती हैं, एक चेन स्लिप स्टिच की यहाँ पर बीच में रहती है, तो इसको हम काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। अब ये दो चेन हमारे पास बची हैं, इसके ऊपर हम दो डबल क्रोशिया एक साथ मिलाएंगे, जैसे हमने आगे फिंगर की तरफ काम किया है। एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया और आखिरी वाली चेन में भी एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया। तो एक चेन हमारी यहाँ पर भी कम हो जाएगी और इससे जो हमारा ये शूज़ है ये पीछे की तरफ को फैलेगा नहीं। यहाँ पर हम एक दो स्टिचेस अगर कम कर दें तो ये ज़्यादा बेहतर रहता है। मैंने यहाँ पर एक ही किया है, आप अगर चाहें तो जो हमने स्टार्टिंग में पंद्रह डबल क्रोशिया बनाए थे वहाँ पर भी आप एक चेन कम कर सकते हैं, दो चेन भी आप यहाँ पर कम कर सकते हैं। अब वाइट कलर को फिर से जॉइंट करेंगे और इसके साथ ही हम इस रो का स्लिप स्टिच करेंगे।
ठीक है, तो ये हो गया, ऊन जॉइंट हो गई है हमारी। अब एक चेन बनाएंगे और जिस चेन में हमने स्लिप स्टिच किया है इसी चेन में हम अपना पहला सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। अब ये देखिए सिक्सटी चेन थी हमारे पास, जिसमें से एक चेन हमने यहाँ पर कम की है। ठीक है, यहाँ पर हमने दो स्टिच एक जगह मिला दिए हैं और, और इसके आगे हमारे ये तेरह डबल क्रोशे और बने हुए हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ पर हमारी चौदह चेन हो गई हैं और दस चेन मैंने फिंगर की तरफ कम की थी, दो एक का पैटर्न फॉलो करते हुए। तो इस रो में हमारे पास ग्यारह चेन हमने कम कर दी हैं। अब हमारे पास फोर्टी नाइन चेन्स बाकी रह गई हैं। तो ये देखिए स्लिप स्टिच वाली चेन में एक सिंगल क्रोशिया बनाया है मैंने, नेक्स्ट वाली चेन में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक एक चेन के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाऊंगी मैं और forty nine single crochet stitch आखिर में हमारे पास रहने चाहिए। अगर आप अपने ग्रीन कलर के रो पर भी एक स्टिच डिक्रीज़ करते हैं, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था, तो फिर आपके पास फोर्टी एट चेन्स रह जाएंगी। ये वाइट ऊन कट कर देती हूँ मैं। ये देखिए सारे सिंगल क्रोशिया स्टिचेस बना लिए हैं मैंने, फोर्टी नाइन सिंगल क्रोशिया बने हैं मेरे। अब फर्स्ट वाले की चेन में एक स्लिप स्टिच करके इसको ज्वाइन करेंगे हम। ये हो गया। अब एक चेन बनाएंगे और ये ऊन मैंने यहाँ पर कट की हुई है, इसको मैं ऊपर की तरफ ले लूँगी। ठीक है, तो हमारे शूज़ के ये चार रो बन गए हैं, जिसमें से दो हमने ब्लू बनाए हैं और सॉरी दो हमने ब्लू और ग्रीन बनाए हैं और दो वाइट बनाए हैं। अब इसमें आगे की तरफ काम करना है हमें, तो ऊन को फिर से हम जोड़ेंगे ब्लू कलर की ऊन लेकर। तो जोड़नी कहाँ से है ये भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये सिंगल क्रोशिया स्टिचेस बने हुए हैं हमारे, तो इसमें से आपको बारह सिंगल क्रोशिया स्टिचेस ले लेने हैं। बारह सिंगल क्रोशिया के बाद में जो तेरहवां स्टिच है हमारा, उसमें हम ऊन को ज्वाइन करेंगे। तो जैसा जैसा मैं आपको बताती हूँ ऐसा ही आप करते रहें। बारह सिंगल क्रोशिया स्टिच छोड़कर हम ऊन को ज्वाइन करेंगे और आगे का हिस्सा रेडी करेंगे। ब्लू कलर की ऊन को पीछे से कट कर दिया है मैंने, पीछे ज्वाइंट हुई हुई थी ये एड़ी की तरफ, और इसको यहाँ पर एक लूप बनाकर ले लूँगी मैं। अब एक चेन बनाएंगे। तो ये हमारा डबल क्रोशिया का रो है, तो पहला हम डिक्रीज़ बनाएंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर सिर्फ दो ही चेन बनाएंगे, तीन नहीं बनाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में उनको आगे लाएंगे और दो loops में से निकालेंगे। तो ये दो इनकम्प्लीट स्टिचेस आप यहाँ पर मानिए। अब इन दोनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर हमारी एक चेन कम हो गई है, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में तीन नहीं बल्कि दो ही बनाई हैं। अब इसके आगे के भी हम दो स्टिच एक साथ मिलाएंगे। ये दो हो गए इनकम्प्लीट, दोनों को एक साथ कंप्लीट कर देंगे। अब नेक्स्ट वाली भी दो स्टिचेस हम एक साथ मिलाएंगे। तो इसी तरीके से दो दो स्टिच एक साथ जब हम मिलाएंगे तो हमें चौबीस चेन के ऊपर बारह स्टिचेस डिक्रीज बनाने हैं। ये तीन बना दिए हैं मैंने, बारह कंप्लीट कर लेती हूँ मैं। ये देखिए बारह डिक्रीज स्टिचेस मैंने बना लिए हैं और ये काम हमें सिर्फ इतना ही करना है। तो ये रो हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद में हम फिर से दो चेन बनाएंगे पिछले वाले रो की तरह और इसको टर्न करेंगे। अब इस रो में भी पिछले रो की तरह दो डबल क्रोशिया एक जगह मिलाने हैं हमें। तो एक चेन में एक इनकम्प्लीट बनाएंगे और स्टार्टिंग में दो चेन बनाई है हमने, दोनों को एक साथ मिलाएंगे।
अब नेक्स्ट वाली चेन में एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट चेन में एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये दो इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया हमने फिर एक साथ मिला दिए हैं। तो तो पिछले रो में हमने चौबीस चेन के ऊपर बारह डिक्रीज स्टिच बनाए थे और इस रो में हमारे पास बारह चेन के ऊपर हमने छः डिक्रीज स्टिचेस कंप्लीट कर लिए हैं। एक ही रह गया है आखिर का, इसको भी बना लेती हूँ मैं। ये हमारा छठा डिक्रीज स्टिच है। ये देखिए स्टार्टिंग में दो चेन हमने बनाई थी, फिर एक डबल क्रोशिया कंप्लीट करा था, तो उसकी चेन में अपना आखिरी स्टिच बनाऊंगी मैं। ये देखिए ये हो गया। अब ये दोनों स्टिचेस एक साथ कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो ये आखिरी डिक्रीज स्टिच है, इसके ऊपर अब हम ये दो चेन बना देंगे, इस पीस को टर्न करेंगे। अब यहाँ पर हमें सिर्फ पाँच ही चेन नज़र आएंगी, तो पाँचों के ऊपर एक एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया स्टिच उठाना है हमें। और स्टार्टिंग में हमने दो चेन बनाई हुई थी, उसका एक लूप और एक यार्न ओवर का, तो हमारे पास यहाँ पर सात loops हमारे क्रोशिया में आ जाएंगे। ये आखिरी स्टिच उठाएंगे हम इस वाली चेन के ऊपर। अब आप देखिए सात loops क्रोशिया में हैं, सातों में से ऊन लेकर हम क्रोशिया को निकाल देंगे। अब ये रो हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा और इस तरीके से दिखाई देगा ये। इस ऊन को कट करेंगे हम, एक चेन बनाएंगे और इसको ऊपर की तरफ ले लेंगे, तो हमारी एक नॉट यहाँ पर लग जाएगी और इसको हम टाइट कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। तो ये फ्रंट का जो पार्ट है ये हमारा रेडी हो गया है, ठीक है। अब अब इस शूज़ के ऊपर का हिस्सा हम बनाएंगे, इसके लिए फिर से हमें अपनी ऊन को जॉइंट करना है। तो ये देखिए, ये जो मैंने वाइट कलर की सिंगल क्रोशिया स्टिच का स्लिप स्टिच किया था, इसको खोल दूंगी मैं और इसमें अपने ग्रीन कलर की ऊन के साथ फिर से मैं स्लिप स्टिच करके ऊन को यहाँ पर जॉइंट कर लूँगी। ये देखिए ग्रीन कलर की लूप के साथ मैंने ऊन को जॉइंट कर दिया है। अब यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे, वाइट वाली ऊन को थोड़ा टाइट कर दूंगी मैं। ये तीन चेन हो गई। अब यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए ये वाला जो पैटर्न हमने डाला हुआ है, ये वाला पैटर्न इसके ऊपर हमें बनाना है। तीन बार ये एक साइड में बना है, दो बार ये सामने की तरफ है और तीन बार ही ये दूसरी साइड पर हमें बनाना है। तो अगर आपके पास कुछ स्टिचेस कम या ज़्यादा रहते हैं, ये देखिए एक दो तीन, तीन बार यहाँ पर बना हुआ है। यही पैटर्न हमें अप्लाई करना है। इसी पैटर्न के साथ मैंने पिछली वीडियो में आपको टॉप बनाना बताया था, इसी पैटर्न को मैंने इसमें यूज़ किया है और इसी पैटर्न का मैंने रोम्पर बनाया हुआ है। तो तीन चेन बनाएंगे, इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे और दो चेन स्किप करके तीसरी वाली चेन में क्रोशिया डालकर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, एक डबल क्रोशिया और इसी वाली चेन में बनाएंगे। अब एक चेन का स्पेस देंगे, अब यार्न ओवर करेंगे और दो डबल क्रोशिया स्टिच और इसी वाली चेन में हम बना लेंगे। तो ये एक बार का पैटर्न हमारे यहाँ पर बन गया है, ये हो गया। अब इसके बाद में आगे की तीन चेन स्किप करूँगी मैं और चौथी वाली चेन में क्रोशिया डालकर फिर से दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया यहाँ पर मुझे बनाने हैं। तो इस साइड में हमारे पास बारह सिंगल क्रोशिया स्टिच हैं और दूसरी वाली साइड में हमारे पास तेरह सिंगल क्रोशिया स्टिच हैं। और ये वाली जिस पर चेन पर काम कर रही हूँ मैं, ये आठवीं चेन है मेरी। इसके आगे मेरे पास चार चेन और बाकी रह जाएंगी। तो यहाँ पर मैं दो चेन स्किप करूँगी और दो चेन स्किप करने के बाद में तीसरी चेन पर मैं अपना तीसरी बार का पैटर्न यहाँ पर बना रही हूँ। ठीक है, तो आप तीन बार ही इधर बनाइएगा और तीन बार ही आपको दूसरी तरफ बनाने हैं। दो बार फ्रंट की तरफ ये पैटर्न आएगा, आठ बार कुल मिलाकर आपको ये पैटर्न एडजस्ट करना है। अभी इसके आगे ब्लू कलर का वर्क आ जाएगा हमारा, तो उसमें भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये फर्स्ट रो है हमारी, तीन रो हमने यहाँ पर बनाई थी। तो जो बीच वाली सेकंड रो है इसके ऊपर हमें अपना पैटर्न डालना है। ठीक है, ये सेकंड वाली रो है, इसके ऊपर दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया फिर से हम बना लेंगे। ये हो गया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया। अब इसके बाद में ये थर्ड रो है हमारी, इसको मैं पूरी स्किप कर दूंगी, इसके ऊपर हमें अपना पैटर्न नहीं डालना है। दूसरी साइड का जो हमारा दूसरा वाला रो है इसके ऊपर हम अपना पैटर्न डालेंगे। अब इसके बाद में इसके आगे हमारे वाइट कलर के तेरह सिंगल क्रोशिया स्टिच आपको नज़र आएंगे, उसके ऊपर आपको तीन बार ये पैटर्न बना लेना है और उसके बाद में इसको हम जॉइंट करेंगे आज स्टार्टिंग में जो तीन चेन हमने बनाई थी उसके ऊपर। ठीक है, तो ये फ्रंट के साइड में मैंने दोनों पैटर्न बना लिए हैं, ये देखिए इस तरीके से दिखाई देंगे ये। अब इसके आगे हमारे पास तेरह सिंगल क्रोशिया स्टिचेस हैं, उसके ऊपर हमें ये पैटर्न तीन बार डालना है। तो आप पहली बारी का पैटर्न दूसरी चेन पर डालिए और तीसरी बारी का पैटर्न आपको सातवीं चेन पर डालना है और चौथी बारी का पैटर्न आपको ग्यारहवीं चेन पर डालना है। आखिर में दो चेन बचेंगी हमारे पास, उसको स्किप करके जो स्टार्टिंग में तीन चेन हमने बनाई थी उसकी टॉप चेन में हम इस रो को जॉइंट करके कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो ये कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ फिर। ये देखिए स्लिप स्टिच के साथ जॉइंट कर लिया है मैंने। अब इसके बाद में सेकंड रो स्टार्ट करेंगे, उसके लिए तीन चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये जो पैटर्न है इसके बीच वाली चेन स्पेस में हम फिर से दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया का पैटर्न डालेंगे। और हर एक पैटर्न के ऊपर हमें इसी तरीके से पैटर्न को रिपीट करते हुए इसकी चौड़ी चौड़ाई को कंप्लीट कर लेना है। तो इसमें मैंने पांच रो बनाए हैं इस पैटर्न को लेकर। ठीक है, पाँचों रो आपको इसी तरीके से स्टार्ट करने हैं और इसी तरीके से एंड कर लेना है, ठीक है। I hope मैं आपको अच्छे से समझा पाई हूँ। ये देखिए इस तरीके से बनने के बाद में दिखाई देगा। बीच में ये हमारी चेन है, तीन चेन के ऊपर जब हम अपने रो को कंप्लीट करते हैं और दोनों तरफ तीन तीन बार का पैटर्न हमारा डला हुआ है, ये बीच में हमारी चेन आ रही है। तो आपको भी इसी तरीके से ही पैटर्न कंटिन्यू करते हुए पांच रो कंप्लीट कर लेने हैं और इस तरीके से हमारी ये शूज़ बनकर रेडी हो जाएंगे और बहुत ही परफेक्ट और ब्यूटीफुल ये शूज़ बनते हैं। ज़रूर आप इनको ट्राई कीजिएगा। अगर मेरे समझाने में कुछ भी कमी आपको लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर पहली बार आपने मेरी वीडियो देखी है तो एक बार मेरे चैनल को ज़रूर ओपन करके देखें, आपको बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल काम मेरे चैनल पर नज़र आएगा। और भी ब्यूटीफुल baby booties इससे पहले मैं बनाकर अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। बेबी ड्रेसेस और लेडीज़ कार्डिगन के बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइंस आपको मेरे चैनल पर देखने के लिए मिलेंगे। और अगर मेरे काम आपको अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर मेरी वीडियोस को शेयर कीजिएगा। ये जो वाइट कलर का वो मैंने इसके ऊपर लगाया है, इसको मैं नेक्स्ट पार्ट में आपके साथ शेयर करूंगी, जिसमें मैं इसके साथ की मैचिंग कैप आपको बनाना बताऊंगी। तो वो वीडियो भी आप देखिएगा, उसको भी आपको मिस नहीं करना है। और अगर आप मुझसे कोई डिज़ाइन बनवाना चाहती हैं तो आप instagram पर मुझे पिक शेयर कर सकती हैं, ताकि मैं आपके बताए हुए प्रोजेक्ट भी आपको बनाकर बता सकूं। तो लिंक मैंने instagram का डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो वहां पर भी आप मुझे फॉलो करें। और अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएँ। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो घंटे का निशान आता है उस पर ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक करें, उससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाएंगी। ठीक है, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Take care, bye.